दोस्तों नमस्कार, प्रणाम, अभिवादन स्वीकार करें। शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। प्रदेश के 20 जिलों में शुरू हुआ है स्वामित्व योजना का कार्य। जानते हैं प्रदेश सरकार ने बड़े निर्णय लिए हैं। सहकारी बैंकों के लिए जारी हुए निर्देश, किसानों को मिलेगा ऐसे लाभ। वहीं बुजुर्गों के लिए सरकार ने योजना लॉन्च की है, आज से शुरू हुई है रबी फसलों की खरीदी, लेकिन सरकार ने कोरोना के चलते जारी किए नए नियम। तो चलिए देखते हैं सारे नियम। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जानकारी पूरी पाने के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। मध्य प्रदेश में स्वामित्व योजना का हुआ है शुभारंभ। ग्रामवासियों को अपनी आवासीय संपत्ति का मिल रहा है मालिकाना हक। ग्रामीण क्षेत्रों के आबादी एरिया में निवासरत लोग जिनके पास कोई मालिकाना दस्तावेज नहीं है और ना ही उनका राजस्व रिकॉर्ड में उल्लेख है, उन सभी को मालिकाना हक दिया जाएगा स्वामित्व योजना के तहत। योजना से गांव की संपत्तियों का रिकॉर्ड तैयार किया जा रहा है, जिसका आप सभी को लाभ मिलेगा, जिससे आप सभी उस मकान तथा भूमि पर बैंक से लोन ले सकते हैं, बंटवारा कर सकते हैं और उसको खरीद तथा बेच भी सकते हैं। वर्तमान में प्रदेश के 20 जिलों में यह योजना शुरू हो गई है। 20 जिलों के तहत 22,500 ग्रामों में संपत्ति सर्वे का कार्य प्रगति पर है, अर्थात साढ़े बाईस हज़ार ग्रामों में इसका कार्य शुरू हो गया है, तो अच्छी बात है। प्रदेश के सभी बावन जिलों में इसका कार्य शुरू होगा। वहीं सरकार ने ऐलान किया है कि जितनी भी सोसाइटी हैं, सहकारी संस्था हैं, उसका कंप्यूटराइजेशन किया जाएगा। प्रदेश की चार हज़ार पाँच सौ तेईस प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों को कंप्यूटरीकृत किया जाएगा, जिससे किसानों को लाभ मिलेगा, जिसके तहत किसानों को ऋण संबंधी जानकारी, कृषि से संबंधित जानकारी एवं अन्य सुविधाएं घर पहुंच प्राप्त होगी। कंप्यूटरीकृत होने से सभी व्यवस्थाएं पारदर्शी, निष्पक्ष एवं स्वच्छ होगी, ऐसा सरकार का मानना है। लेकिन ऐसा तो नहीं होता। कितना भी कंप्यूटराइजेशन कर दिया जाए, लेकिन जो अधिकारी होते हैं, कर्मचारी होते हैं, वो थोड़ा बहुत झोलझाल करते हैं। इन सभी से हमको बचना है। वहीं अगली जानकारी है, प्रदेश में 45 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों को लगेगा कोविड का टीका और इसका शुभारंभ 1 अप्रैल 2021 से किया जाएगा। इसके लिए आप यदि आप किसी भी प्रकार की बीमारी से ग्रसित हैं तो आपको उसके लिए प्रमाण पत्र देने की जरूरत नहीं होगी। अब तक प्रदेश में कोविड टीका का अभियान 1 मार्च से जारी है, तो आप सभी जब भी आपकी बारी आती है तो टीकाकरण जरूर करें और कोरोना को प्रदेश तथा देश से भगाएं। इसके लिए प्रदेश सरकार प्रदेश के इक्यावन जिला चिकित्सालयों तथा बत्तीस सिविल अस्पतालों में जांच की सुविधा बना रही है। वर्तमान में प्रदेश के 11 जिलों में सीटी स्कैन जांच की सुविधा है। सभी जिलों में इसका विस्तार किया जाएगा, क्योंकि सीटी स्कैन बहुत दुर्लभ जांच होती है, ये बड़े-बड़े हॉस्पिटलों में होती है। वहीं अगली जानकारी है, प्रदेश सरकार ने शराबबंदी को लेकर के बड़ा फैसला लिया है। रात 2 बजे तक अब शराब बिकेगी प्रदेश में। प्रदेश के होटलों में बार के साथ साथ परिसर के पार्क में भी शराब परोसा जा सकेगा। इस अतिरिक्त सुविधा के लिए एक बार में होटलों को दस हजार रुपये अतिरिक्त फीस देना होगा सरकार को। Restaurant, hotel, resort, club, bar भी रात 2 बजे तक खुले रहेंगे। इसके लिए प्रतिदिन पाँच हजार रुपये का अतिरिक्त शुल्क देना होगा, जिससे सरकार की आय बढ़ेगी। बार लाइसेंस फीस वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस में सरकार द्वारा नहीं बढ़ाई गई है। सरकार ने शराबबंदी में थोड़ी छूट दी है, जिससे प्रदेश को राजस्व प्राप्त होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, शराब पीना सेहत के लिए बहुत नुकसानदायक होता है, इसलिए सोच समझ के पिए और दवा के रूप में पिएंगे तो लाभ होगा, अन्यथा हर चीज़ की अति नुकसानदायक होती है। वहीं अगली जानकारी है, मध्य प्रदेश के वरिष्ठ नागरिकों के लिए सरकार की बड़ी योजना है, ऐसे मिलेगा आप सभी को लाभ। यदि आप बुजुर्ग हैं, साठ साल से ऊपर के हैं, तो आपको इस योजना का लाभ मिल सकता है। मध्य प्रदेश में केंद्र सरकार के साथ मिलकर प्रदेश के वरिष्ठ नागरिकों के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन सेवा शुरू की जा रही है। प्रदेश में इसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई है। अब प्रदेश के वरिष्ठ नागरिक हेल्पलाइन का प्रयोग करके अपनी सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश को अट्ठासी लाख रुपए की राशि उपलब्ध कराई गई है इस योजना के लिए। हेल्पलाइन नंबर है चौदह छप्पन सात। वहीं CM Shivraj Singh Chauhan ने किसानों को राहत दी है। आज अर्थात शनिवार से शुरू होगी मध्य प्रदेश में रबी फसलों की समर्थन मूल्य पर खरीदी, लेकिन कोरोना के चलते निर्देशों का पालन करना होगा। सरकार ने कोरोना के तहत गाइडलाइन जारी की है किसानों के लिए। मध्य प्रदेश में शनिवार से फसलों की खरीदी शुरू हो जाएगी। वहीं खरीदी केंद्रों में बीस से अधिक किसान एक जगह एकत्रित नहीं हो सकेंगे। सरकार ने किसानों के लिए सारी व्यवस्थाएं की है। दरअसल प्रदेश में एक बार फिर कोरोना से दूसरी लहर ने चिंता बढ़ा दी है। कोरोना से संक्रमित का आंकड़ा प्रतिदिन पंद्रह सौ के पार जा रहा है, जिसके बाद कोरोना संबंधित गाइडलाइन जारी की गई है। वहीं न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों की खरीदी शनिवार सत्ताईस मार्च दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो रही है, जिसके तहत कोरोना गाइडलाइन का किसानों को पालन करना होगा और उस गाइडलाइन के तहत आपको खरीदी केंद्र पर आना होगा। CM Shivraj Singh Chauhan ने प्रदेश के हित में बड़ी बात कही है, तो चलिए सुनते हैं CM Shivraj Singh Chauhan को लाइव।
तीन ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई है जिन्होंने मुझे झकझोर दिया है, अंदर से हिला दिया है। तीन बहनों के पंद्रह दिनों में हाथ काटे गए, पति ने काटे। ये घरेलू हिंसा का मामला बेहद गंभीर है और मुझे लगता है कि आज भी बहनें कहाँ स्वतंत्र हैं। मैंने इन मामलों को बहुत गंभीरता से लिया है। आज डीजीपी को मैंने निर्देश दिए हैं कि चिन्हित अपराध मान के जिन्होंने हाथ काटे हैं उनको जल्द से जल्द सजा मिले, फास्ट ट्रैक कोर्ट में सुनवाई हो। लेकिन ये मामला तब और गंभीर हो जाता है अगर और कोई हमला करे तो अपराध है, लेकिन पति अगर हाथ काटे तो ये विश्वास का खून है। आखिर सात फेरे लिए, जन्म जन्म का साथ निभाने की कस्में खाई है और घर से ले जाओ जंगल में लकड़ी बीनने और हाथ काट दो, ये साधारण अपराध नहीं है, ये भयंकरतम अपराध है और इसलिए इसको केवल तीन सौ सात का मामला नहीं माना जा सकता। अब इस पर धारा तीन सौ सात लगती है, लेकिन घरेलू हिंसा के इस जघन्य मामले पर आज मैंने निर्देश दिए कि और कड़ा कानून बनाया जाए। मैं साधारण अपराधों की तरह ऐसे मामले नहीं ले सकता। और आज मध्य प्रदेश में मैं अपील भी करना चाहता हूं कि हम मध्ययुगीन बर्बर युग में जी रहे हैं। पति की मर्जी आए और पत्नी के हाथ काट दे, ये हो नहीं सकता।
इसलिए घरेलू हिंसा के खिलाफ एक जन जागरण का अभियान भी चले, ये भी मैंने सोचा है, और एक नया कानून बने जो ऐसे अपराधियों को कठोरतम दंड दे जिससे ये शहर जाएं और ऐसी घटना फिर ना हो।
यदि आपको जानकारियां पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और जानकारी पूरी पाने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें कि आपको वीडियो कैसा लगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वे भी जानकारियों से अपडेट रहें और जानकारियों का लाभ ले सकें। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं सर अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।